हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेट तो इस्पीक इंग्लिश विट मी अगर हम मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सस्काइब करना ना भूलें और अपने फ्रेंट्स के साथ भी शेयर कर फर्स संटेंस इस वी रेली लीवड लाइफ हमने वाकी में जिन्दिगी जी यू आर कायड तुम दरपोखो कायड मिस दरपोख इंजोई अलोट बहुत मज़ा आया अलोट मिस बहुत और इंजोई मज़ा डॉंट वाक बियर फुट नंगे पर मत चलो डॉंट वाक बियर फुट नंगे पर मत चलो बियर फुट यानि नंगे पर दुबारा कम मिलेंगे वेन विल मेट अगें दुबारा कम मिलेंगे वेन में विल भी मिट अगेन इंडिया जीते की इंडिया इसा जोंग में न आ मिस गोिंग तो si आंडिया इसा जोंग कमा वियर दॉर्ण ड्पी शमार्टे मिस्मार्ट । चलाद मत बने। Smart means चलाग, don't be smart You will learn English, तुम अंग्रेजी सीखोगे You will learn English, तुम अंग्रेजी सीखोगे You will learn, तुम सीख जाओगे You will learn, तुम सीख जाओगे कोई भी कामा से सीख निक नहीं होगे You will learn Driving सीख लो, learn driving Driving सीख लो, learn driving उसे मत घूरो, don't stare at him Stare means घूरना, at him उसको Don't look at him, उसे मत देखो Don't look at him, उसे मत देखो Don't look at him You have the art तुम्में कला है You have the art, तुम्में कला है You have the art Art means color AC बंद करो Switch off the AC AC बंद करो Switch off the AC Switch off the AC AC on करो Switch on the AC Why do you talk such nonsense तुम ऐसी बक्वास क्यों करते हो Why do you talk such nonsense Nonsense, बक्वास और ऐसी such talk ऐसी बात नहीं है It's nothing like that या nothing as such It's nothing like that या nothing as such Is Ram in क्या राम अंदर है Is Ram in क्या राम अंदर है In means अंदर समझ गए Understood या Got it Understood या Got it Understand की second form है Understood We had to repair the scooter हमने स्कूटर ठीक कराना पड़ता था हमें स्कूटर ठीक कराना पड़ता था We had to repair the scooter We had to repair the scooter You had to come here immediately आपको तुरंत यहां आना पड़ता था You had to come here immediately Immediately तुरंत या एकदम से Immediately Nothing could be better than this इससे बेतर कुछ हो ही नहीं सकता Nothing could be better than this इससे बेतर कुछ हो ही नहीं सकता Though I was thinking हाला की में सोच रहा था Though Miss हाला की Though हाला की I was thinking में सोच रहा था Father had to go to Delhi पिता जी को दिल्ली जाना पड़ा था Father had to go to Delhi पिता जी को दिल्ली जाना पड़ा था This time coming क्या शाम आ रहा है This time coming क्या शाम आ रहा है asking के कोशन है This time is coming क्या शाम आ रहा है मैं भी साथ चलू, मैं आई अकंपनी हूँ या शेल आई अकंपनी हूँ अकंपनी मतलब साथ चलना, मैं आई कंपनी हूँ या शेल आई कंपनी हूँ रोश्नी है टू सिंगिंग अ संग, रोश्नी को गीत गाना पड़ा था रोश्णी है to sing a song रोश्णी को song गीत गाना पड़ा था तुम्हारे पास बहुत सी सारिया है या या यू हैव मनी फोन तुम्हारे पास बहुत से फोन है गबराने की बात नहीं है not to worry या nothing to worry about let me get ready जरा में तैयार होलू get ready यानी तैयार we had to cook the food हमें खाना बनाना पड़ा था we had to cook food हमें खाना बनाना पड़ा था what's the matter क्या हुआ what's the matter या what happened why did you not go to school today आज तुम्ही स्कूल क्यों नहीं गए why did you not go to school today आज तुम्ही स्कूल क्यों नहीं गए we have to shop हमारे पास दो दुकाने है we have to shop हमारे पास तु दुकाने है we have to shop he is suffering from fever उसे बुखार है he is suffering from fever उसे बुखार है यह मुझे बुखार है I am suffering from fever I don't agree या I don't believe मैं नहीं मानता I don't agree या I don't believe मैं नहीं मानता do we switch on the computer computer चालो करें क्या या shall we switch on the computer computer चालो करें क्या do या shall दोने यूज़ कर सकते है what exactly is going on आखे चल क्या रहा है I really did wrong to you मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया गलत किया तो I really did wrong to you I really did wrong to you would you do me a favor प्लीज मेरा एक काम करोगे would you do me a favor प्लीज would you do me a favor प्लीज my brother is studying मेरा भाई पढ़ा है my brother is studying मेरा भाई पढ़ा है study यानि पढ़ाई कर रहा है he will have to say sorry उसे माफी मागनी पढ़ेगी he will have to say sorry उसे माफी मागनी पढ़ेगी या उसे sorry कहना पढ़ेगा he will have to say sorry when did you come आप कब आई when did you come आप कब आई या when did you come तुम कब आई few things are not in our control कुछ चीजे हमारे बस में नहीं होती few things कुछ चीजे आवर कंट्रोल हमारे बस में few things are not in our control they are going to market पे बजा जा रहे हैं they are going to market पे बजा जा रहे हैं going to यानि जा रहे हैं he will have to work hard उसे मेहनत करनी पड़ेगी he will work to hard work he will have to work hard उसे मेहनत करनी पड़ेगी जिससे इनको भी इस वीडियो का प्राफिट हो सके thanks for watching my video